Hello everyone, welcome to Selenium tutorial. तो अब हमने देखा कि कैसे हम Page Object Model को यूज़ करते हैं, हमने उसके एडवांटेजेस भी देखे। हम कुछ टेस्ट केसेस और करेंगे इसके साथ जो हम पहले हम कर रहे थे, और हम देखेंगे कि इसके डिसएडवांटेजेस क्या है। तो मेजर डिसएडवांटेज इसका ये है कि आपको एक सेटअप करने में, क्योंकि हम यहाँ पर सिर्फ एक ही पेज की बात कर रहे हैं, बट अगर मल्टीपल पेजेस है, आप मल्टीपल क्लासेस बना रहे हैं, तो वहां पर आपको लगेगा कि आपका इंफ्रास्ट्रक्चर जो बिल्ड करने का टाइम है, जो सेटअप टाइम एंड कॉस्ट है, वो काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी लीनियर स्क्रिप्टिंग या कोई और फ्रेमवर्क यूज़ करने के अकॉर्डिंगली। और इसके अलावा आगे हम जो डेटा और framework sorry keyword driven frameworks approach use कर रहे हैं, वो एक जेनरिक है, जबकि ये इतना जेनरिक नहीं है। तो वो जो एडवांटेजेस देते हैं वो पेज ऑब्जेक्ट कभी नहीं दे पाएगा, तभी मोस्टली पेज ऑब्जेक्ट के साथ ये अप्रोच को क्लब कर दिया जाता है। तो इसके अलावा अगर आप मल्टीपल पेजेस हैंडल करना चाहते हैं, let's say कि आपका हम जो टेस्ट केस कर रहे थे rediffmail.com का, तो ये मेरा रेडिफ है। तो यहाँ पर हम फायरफॉक्स खोल लेते हैं ताकि हम फायरबग में वो कर पाए। तो rediff.com हमने यहाँ पर देखा, उसके बाद हम अगर मान लो किसी और पेज पे जा रहे थे, वहां पर अगर हमने डेटा पास करना है तो वहां पर कैसे होगा वो देख लेंगे। तो हमने rediff.com पे गए, उसके बाद जब हमने देखा कि यहाँ यूजर नेम और पासवर्ड जो हमने डालना है वो डिफरेंट पेज पे है, तो या तो दो तरीके हैं, यहाँ आप यहाँ पर क्लिक करें और जाएं, या फिर आप पूरा ड्राइवर से ही आप इस यूआरएल को कॉल करें। तो हम दोनों करके देखेंगे और देखेंगे कि चलते हैं या कोई एक्सेप्शन आती है, क्योंकि आप यहाँ पर एक पेज के लिए एक ही क्लास बनाते हैं। हम इस बारी में क्या करेंगे कि डिफरेंट पेजेस के लिए एक ही क्लास बनाएंगे, तो वो चलता है या नहीं चलता। तो लेट्स एक मेथड बनाया हमने एंटर डेटा। अब यहाँ एंटर डेटा में मैं क्या करूंगा, वैल्यू डालूंगा इसकी, मेरा इंस्पेक्ट एलिमेंट करके इसकी इनपुट है लॉगिन, तो यहाँ पर मैं इसको आईडी दूंगा और यहाँ कहूंगा इसे लॉगिन वन, तो मेरा लॉगिन है।
अब उसके बाद मैं पासवर्ड दूंगा, तो मेरा पासवर्ड जो है वो क्या है यहाँ पर आईडी इसकी पासवर्ड, और अब मैं यहाँ पर डेटा सेंड करूंगा, टेस्ट ईमेल और पासवर्ड में कोई भी वैल्यू, और यहाँ पर मैं इस मेथड को कॉल करूंगा। और इसे एग्जीक्यूट करेंगे। तो ये ब्राउजर खोल के क्लिक किया इसने rediffmail.com पे और यहाँ डेटा सेंड कर दिया। ऐसे ही अगर मैं यहाँ पर सेम ऑपरेशन परफॉर्म कराऊंगा, लेकिन इस क्लिक की जगह मैं यूआरएल पे जाता हूँ जो खुला था अभी, इस वाले यूआरएल पे, और फिर एक्शन परफॉर्म करता हूँ। तो यहाँ पर जो मेरा एक्शन परफॉर्म हुआ, डेटा यहाँ सेंड हो गया, सेम चीज ऑपरेशन परफॉर्म हो गया है। तो अभी तक हमने यहाँ पर ये अप्रोच यूज करी है, लेकिन आप जो अप्रोच अभी हम यूज कर रहे हैं तो आप ये सोच रहे होंगे कि यहाँ पर हम ड्राइवर ऑब्जेक्ट बार बार सेम इनिशियलाइज कर रहे हैं और हर पेज फाइल में ये सेम होगा, बट ऐसा नहीं होगा। इसके लिए हम एक बेस क्लास बना सकते हैं। Let's say मेरी बेस क्लास है ये, तो इसके अंदर मैं चाहूँ तो एक ड्राइवर ऑब्जेक्ट डालूंगा। तो जब मैंने इसको यहाँ डाल दिया और उसके बाद ये हर बार इनिशियलाइज यहाँ होगा, और अगर आप इसे प्राइवेट करेंगे तो ऑफ कोर्स आप कहीं और यूज़ नहीं कर पाएंगे, तो इसे पब्लिक करना होगा। और उसके बाद हम इसे नेविगेट करेंगे। तो यहाँ पर जो मेरा पेज टेस्ट है इसको मैं एक्सटेंड करूँगा बेस क्लास से। तो ये एक्सटेंड किया मैंने बेस क्लास से, और उसके बाद जब यहाँ आप देखेंगे तो ये एक ड्राइवर ऑब्जेक्ट यहाँ पर आ गया, और इसको मैं जो ये काम हो रहा है यहाँ पर, इसको मैं यहाँ पर से हटा के इसको मैं यहाँ पर यूज करूंगा। हर मेथड में आपको अलग से डिफाइन करना होगा। यहाँ से हटाया। हर मेथड में आप अपना इंस्टेंस खुद क्रिएट कर सकते हैं और इसमें भी आपको एक्सटेंड करना होगा बेस क्लास को। तो इसको आपने यहाँ पर एक्सटेंड कर लिया। तो यहाँ पर मैंने दो दोनों जगह पे बेस क्लास को एक्सटेंड कर दिया। आप चाहे तो इसकी JAVA का इनहेरिटेंस कंसेप्ट्स को यूज करके और अच्छे से कर सकते हैं, लाइक एक कॉमन क्लास यूज करके और टेस्ट के लिए अलग और पेज के लिए अलग आप पूरा उसको बना सकते हैं। तो इनहेरिटेंस के कंसेप्ट से इसमें ज़्यादा समझ में आ जाएगा, पर अभी के लिए हम एक बेस क्लास से यूज़ कर रहे हैं। और उसके बाद मैं कुछ भी एक्शन परफॉर्म करना चाहता हूँ। Let's say यहाँ क्लिक कर रहा था मैं और यहाँ पर जो मेरा ऑप्शन था एंटर डेटा, और मैं उसमें जो मैंने एक्सपाथ बनाए थे लॉगिन और पासवर्ड के लिए, जो आईडी से उठा रहा था मैं, जिसकी आईडी थी लॉगिन वन और इसकी आईडी थी पासवर्ड। तो मैं यहाँ पर इसको डेटा सेंड करूंगा टेस्ट यूजर पहले की तरह, और फिर पासवर्ड दोबारा सेंड करूंगा पासवर्ड वन टू थ्री। पर डिफरेंट क्या है, यहाँ पर से ये हटा देंगे हम, पर डिफरेंस क्या है, यहाँ पर हमेशा जो ये इंस्टेंस हो रहा है वो यहाँ पर हमेशा बेस क्लास में डिफाइंड है और सेम ड्राइवर ऑब्जेक्ट दोनों जगह यूज हो रहा है। तो इसे रन करेंगे तो इसने क्रोम ड्राइवर खोला, पर यहाँ पर इसे ये वाला ऑप्शन नहीं मिला क्योंकि यहाँ पर हमने ड्राइवर डॉट गेट नहीं दिया था। तो यहाँ पर आपको यूआरएल में भी नेविगेट करना होगा। अब गेट करने के बाद फिर से एग्जीक्यूट करेंगे तो यहाँ रेडिफ डॉट कॉम पे चला गया ये, और उसने क्लिक किया।
तो अब इसे यहाँ पर डेटा एंटर करना है जो हमने यहाँ पर डिफाइन करेगा, लेकिन इस, इस मेथड को हमने कॉल नहीं किया तो अब ये डेटा एंटर नहीं करेगा। तो यहाँ पर जाके हम ये मेथड कॉल करेंगे और दोबारा एग्जीक्यूट कर रहे हैं और रन कर रहे हैं। तो अब इसने यहाँ पर क्लिक करने के बाद क्या किया, पेज लोड किया और डेटा हमने एंटर कर दिया। और अगर यहाँ पर आप यहाँ पर बस एलिमेंट हमने जो सेम यूज किया तो लॉगिन में ही किया, ऐसे आप पासवर्ड करेंगे तो पासवर्ड में डालेगा, तो उस पर कोई इशू नहीं है, वो जैसे आप करवाना चाहेंगे वैसे टेस्ट परफॉर्म होगा। तो अगर मैं ये सेम चीज जो मैं एंटर डेटा कर रहा हूँ, मैं यहाँ डिफरेंट पेज क्लास बनाता हूँ इसकी। सो लॉगिन पेज, तो ये मेथड मैंने कॉल किया, तो जो इसके एलिमेंट्स थे वो मैं यहाँ से उठा के यहाँ पर डालूंगा। तो यहाँ पर भी मुझे of course page factory initialize करनी पड़ेगी। तो मैंने यहाँ पेज फैक्ट्री इनिशियलाइज करी और मुझे एक्सटेंड करना पड़ेगा बेस क्लास को, जैसे पहले हमने उस, अ, पुरानी क्लास में किया था। और यहाँ पर पेज टेस्ट की जगह लॉगिन पेज यूज होगा। और अब मैंने यहाँ पर ये मेथड कॉल कर दिया लॉगिन पेज का। तो यहाँ पर जब ये मेथड कॉल किया, हमने सब सेम काम किया है, बस हमने क्या किया कि क्लास डिफरेंट कर दिया है, क्योंकि वो पेज डिफरेंट है तो एक बार हमने कहा कि क्लास डिफरेंट करते हैं। जो मेजर ट्रेंड है एक पर्टिकुलर Page Object Model का, वो हमने फॉलो किया है अब।
तो यहाँ पर उसने यूआरएल पे गया और उसने नल पॉइंटर दे दिया, क्योंकि यहाँ पर क्योंकि हमने यहाँ पर से ये स्टैटिक ब्लॉक हटा दिया था। तो इसको यहाँ वापस लगाएंगे और फिर एग्जीक्यूट करेंगे। तो सेम स्टैटिक ब्लॉक हमने यहाँ पर भी रखा है। यहाँ पर अगर ऑब्जेक्ट स्टैटिक क्लास नहीं है तो कंस्ट्रक्टर डिफाइन करेंगे, पर यहाँ पर ऑब्जेक्ट नेम हमने ये चेंज कर दिया था, लॉगिन पेज कर दिया। तो यहाँ पर दोबारा से एक्शन परफॉर्म होगा। ब्राउजर खुल गया, rediff.com पे नेविगेट करके क्लिक किया और डिफरेंट यूआरएल पे नेविगेट किया। अब यहाँ पर यूजर नेम और पासवर्ड एंटर करेंगे। तो यहाँ यूजर नेम पासवर्ड भी एंटर हो गया। तो अगर हम बात करें कि पहले हम same different sorry same same class से यूज करके सेम पेज फैक्ट्री और एक ही ऑब्जेक्ट को यूज करके लॉगिन पेज पे भी काम करवा रहे थे, क्योंकि हमने ये सब चीजें डिफाइन का कर रखी थी पेज टेस्ट क्लास में। लेकिन यहाँ पर अगर आपने ये वाला मेथड कॉल करना है कभी भी, तो आपको अलग से static block with login page object ये आपको डिफाइन करना होगा, चाहे आप ये कॉल टेस्ट क्लास से मार रहे हैं या फिर एक पेज ऑब्जेक्ट क्लास से मार रहे हैं। तो ये हमने डिफरेंट सिनेरियोज को डिस्कस किया और हमने डिसएडवांटेजेस को डिस्कस किया। एडवांटेजेस हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि इसकी मॉडुलैरिटी, रीयूजेबिलिटी, और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, जब भी आप मेथड्स का नाम दें, क्योंकि डिफरेंट पेजेस हैं, नेविगेट क्लिक डिफरेंट पेजेस पे होगा, तो आप पेजेस का नाम, एलिमेंट्स का नाम बहुत ही सोच समझ के दें, ताकि आपको पता चले कि नाम से ही ये कौन से पेज का वेब एलिमेंट है या कौन से पेज का मेथड है और ये एक्शन क्या परफॉर्म कर रहा है। सो, ये था हमारा Page Object Model. आगे हम डिफरेंट फ्रेमवर्क अप्रोचेस भी डिस्कस करेंगे। तो अभी के लिए इतना ही, थैंक यू।